पीएचई कर्मचारी के मकान में दिन दहाड़े चोरी, सवा लाख नगद व सोने चांदी के जेवरात ले उड़े चोर, पुलिस जांच में जुटी। shivpuri शहर के फिजिकल थाना क्षेत्र के फक्कड़ कॉलोनी में दिन दहाड़े लाखों की चोरी का मामला सामने आया है, जहां बेखौफ चोर पीएचई विभाग के कर्मचारी के सोने घर में ताला तोड़कर घुसे और नकदी सहित सोने चांदी के जेवरात चोरी कर ले गए। सूचना के बाद फिजिकल थाना पुलिस ने चोरी के मामले की पड़ताल शुरू कर दी है। पत्नी का उपचार कराने इंदौर गया था कर्मचारी। जानकारी के मुताबिक फक्कड़ कॉलोनी के एक प्याज गोदाम के पास रहने वाले पीएचई विभाग में कार्यरत कोमल सिंह बैंस अपनी पत्नी कृष्णा बैंस का उपचार कराने इंदौर गए थे। कोमल सिंह बैंस ने अपने घर की सुरक्षा की जिम्मेदारी अपने भाई नारायण सिंह बैंस को सौंप दी थी। कोमल सिंह बैंस के भाई नारायण सिंह रात में सोने के लिए अपने भाई के घर जाते थे और दिन भर घर में ताले डले रहते थे। रोज की तरह नारायण सिंह सोमवार की रात करीब साढ़े नौ बजे अपने भाई के घर सोने के लिए पहुंचे, जहां उन्हें घर के मुख्य दरवाजे का ताला कटा हुआ मिला। इसके बाद घर के अंदर कमरों में भी सामान बिखरा हुआ पड़ा था। इसके बाद नारायण सिंह ने अपने परिजनों को मौके पर बुलाया था। गौरतलब है कि चोर घर में रखे एक लाख पच्चीस हजार नगद, तीन तोला सोने की चूड़ी, झुमकी, दो तोला आठ सोने की अंगूठी आदि कई सामान चुरा कर ले गए हैं।